नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल koshi electronics में। दोस्तों आज का वीडियो होने वाला है वाईफाई कंट्रोलर के ऊपर। जैसा कि हम लोग देख रहे थे कि बहुत सारे वीडियो में मैंने आपको दिखाया है कि wifi thoran controller, wifi building controller. तो आज जो है इसी के थोड़ा डिटेल में इसको कैसे यूज करना है मैंने वीडियो बनाया था, लेकिन थोड़ा डिटेल में मैं वीडियो ऐप के ऊपर क्लियर वीडियो नहीं बनाया था। तो आज जो है मैं thoran controller के ऊपर डिटेल में वीडियो बनाने वाला हूँ। तो पहले इस कंट्रोलर को थोड़ा डिस्क्राइब कर दूं। ये जो कंट्रोलर है इसमें आपका एनिमेशन तो चलते हैं, एनिमेशन के साथ आप टेक्स्ट डाल सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है पांच एनिमेशन चलने वाले हैं, मतलब पांच जो भी डिजाइन है वो पांच चलने वाले हैं। फिर उसमें आपका टेक्स्ट चलेगा, फिर पांच एनिमेशन चलेंगे, फिर पांच टेक्स्ट चलेंगे, ऐसे करके टोटल फोर्टी एनिमेशन है और हर एक पांच के बाद टेक्स्ट चलने वाला है। टोटल आठ टाइम आपका टेक्स्ट चलने वाला है, ठीक है। यहाँ पे मैं दिखा दूँ कि यहाँ पे आपको एक क्यू आर कोड मिल रहा है जिसमें जो है आप आपका ऐप का link है। अगर आप इसको स्कैन करते हैं तो आप इस कंट्रोलर के लिए जो ऐप का नीड होता है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अगर यहाँ से डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप हमारे वेबसाइट के सॉफ्टवेयर सेक्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद भी प्रॉब्लम हो रहा है आप हमारे WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं, हम डायरेक्ट वहाँ से आपको ऐप प्रोवाइड कर सकते हैं, आप उसे इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो है डब्बी के ऊपर जो है आपको मिलेगा I P address और पोर्ट। ये बाय डिफ़ॉल्ट पहले से आपका जो है सेट होता है उसमें ऐप में, आपको इससे छेड़छाड़ नहीं करना है। गलती से अगर आप कभी भूल गए या डिलीट हो गया तो आप जो है मैनुअली उसमें पुट कर सकते हैं, ठीक है। पासवर्ड जो है यहाँ one two three four one two three four है। ये कनेक्शन का टाइप जेड टाइप है और एनिमेशन का साइज जो है टेन बाई सिक्सटी का है। तो ये पैरामीटर इस पर डाला हुआ है, ठीक है। इसके बाद जो है हम लोग इसका कनेक्शन देखने वाले हैं जो कि मैंने किया है। उसके बाद ऐप से हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे इसमें नेम को एंटर करेंगे। तो चलिए देखते हैं कनेक्शन पहले, उसके बाद फिर ऐप का एप्लीकेशन। दोस्तों अब आ गए हैं वायरिंग पार्ट पे। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमारा जो है पावर सप्लाई लगा हुआ है, जिसमें कि पॉजिटिव निगेटिव जैसा नॉर्मल आप thoran बनाते हैं सब कुछ एज it is रहेगा। यहाँ पे जो है फर्स्ट फर्स्ट में जो हम लोग कंट्रोलर लगाते हैं, यहाँ पे मैंने वाईफाई कंट्रोलर को एंटर लगा दिया है, ठीक है। और ये वाला जो डेटा है फर्स्ट pixel में जा रहा है और ये देख पा रहे हैं कि ये जो लास्ट pixel है इससे मैंने जो है एक डेटा वायर एक्स्ट्रा जोड़ करके ऊपर ले गए हैं। ऊपर ले जाने के बाद ये दूसरे का फर्स्ट में आता है। ऐसे ही दूसरे का लास्ट में जो है आ, लास्ट से डेटा उठा करके फिर पहले का फर्स्ट में जोड़ा हुआ है। इस टाइप से पूरा टोटल कनेक्शन किया हुआ है, ठीक है। इस टाइप से पूरा कनेक्शन किया हुआ है। तो यहाँ मैंने दस बाई तीस का बनाया हुआ है और आप ऐसा दस बाई साठ, दस बाई सौ का भी बना सकते हैं।
ठीक है। और ये कंट्रोलर जो है आप हमारे वेबसाइट से ख़रीद सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में link दिया हुआ है। अगर आपको ख़रीदने में कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक WhatsApp का link दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्ट हमारे WhatsApp पे चले जाएंगे, वहाँ से भी आप ऑर्डर कर सकते हैं। और अगर आपको इसमें और कुछ भी जानना है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो नीचे कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके इस क्वेरी को रिजॉल्व करने का कोशिश करूँगा, ठीक है। और इसमें जो है हमारे पास पचास बाई चालीस, पच्चीस अस्सी, सोलह बत्तीस, बारह अड़तालीस, इन सब में भी वाईफाई कंट्रोलर अवेलेबल है। अगर आपको और सब में भी चाहिए कि आप मोबाइल फ़ोन से टेक्स्ट अपलोड कर पाएँ तो इस टाइप के कंट्रोलर जो है अवेलेबल है। तो इस वीडियो में अब आगे हम लोग देखेंगे कि मोबाइल ऐप का कैसे यूज करेंगे, तो बने रहिए इस वीडियो में। Thank you. दोस्तों अब हम लोग आ गए हैं हार्डवेयर सेक्शन में। इस सेक्शन में हम लोग देखने वाले हैं कि मोबाइल ऐप के हेल्प से कैसे जो है हम लोग इसमें टेक्स्ट अपलोड करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो मैंने बताया था क्यू आर कोड से आपको स्कैन करके ऐप डाउनलोड कर लेना है। अगर आपने क्यू आर कोड से स्कैन करके ऐप नहीं डाउनलोड किया है तो डिस्क्रिप्शन में ऐप का link है, तो वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आपका ऐप का आइकॉन कुछ इस टाइप का आएगा कोसी वाईफाई के नेम से। उसके बाद क्या करना है, आपको मोबाइल डेटा अपना ऑफ़ कर देना है, ठीक है। मोबाइल डेटा ऑफ रहना चाहिए और वाईफाई पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए पिक्सल वाईफाई के नाम से कुछ आ रहा है, ठीक है। इस पर क्लिक करना है और इस पर पासवर्ड डालना है जो कि आपके डब्बे के ऊपर लिखा रहेगा, one two three four one two three four, ठीक है। उसके बाद आपको कनेक्ट कर लेना है। जैसे ही कनेक्ट तो यहाँ लिखेगा आपका कनेक्टेड, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, आपको अपने ऐप को खोलना है। ऐप को खोलते ही यहाँ पे देखिए not connected पे क्लिक करेंगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए हमारा सही से ये आ, कनेक्ट नहीं हुआ है, तो पहले इसको कनेक्ट कर लेते हैं सही से। One two sorry one two three four one two three four, ठीक है। इस बार सही से कनेक्ट हुआ है, कनेक्टेड लिखा है। अब जाके ऐप खोलेंगे तो देखिए ये ऐप खुल गया आपका। तो यहाँ पे देखिए मैं सब बटन को एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये है पावर बटन, ठीक है। इस पर क्लिक करते हुए डिस्प्ले ऑफ हो जाएगा आपका, ठीक है। जब टेक्स्ट की बारी आएगा तो आप इसको प्रेस करेंगे तो डिस्प्ले ऑफ हो जाएगा, ठीक है। दूसरा है ये वॉइस बटन। तीसरा है आपका ये जो सेंडिंग बटन है। जब मैनुअली टेक्स्ट लिखेंगे, जो भी हैंड से लिखेंगे, तो मैनुअली टेक्स्ट लिखने के लिए यहाँ पे आपको इस बॉक्स पे क्लिक करके जो भी लिखेंगे, आ, मैं जैसे लिखता हूँ हेलो, ठीक है। यहाँ हेलो लिख करके इस पर क्लिक करेंगे तो ये हेलो आपका सेंड हो जाएगा। ये दस बाई साठ का है और जो कि मैंने दस बाई तीस में लगाया हुआ है, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है टेक्स्ट आने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हेलो सेंड हो गया। माइक्रोफोन का यूज करके यहाँ पे जो है आप कैसे सेंड करेंगे, जैसे मैं माइक्रोफोन पे क्लिक करता हूँ, welcome all of you, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही बोले तो ये ऑटोमेटिक आप देख पा रहे हैं कि डिस्प्ले पे आपको चलेगा welcome all of you. तो यहाँ पे दो बटन दिया हुआ है, उसको भी समझ लेते हैं। यहाँ है कैप्स एंड है ऑटो। कैप्स का मतलब होता है कैप्स लॉक, जो भी आप बोलेंगे अगर कैपिटल लेटर में चलाना है तो कैप्स ऑन करना पड़ेगा। तो मैं एग्जांपल में कैप्स को ऑफ करके दिखाता हूँ, ठीक है, और फिर बोलता हूँ thank you. तो अभी जो आप टेक्स्ट देखने वाले हैं ये स्मॉल लेटर में आया क्योंकि कैप्स ऑफ है, ठीक है। तो अभी जो thank you चलने वाला है डिस्प्ले के ऊपर वो जो है आपका स्मॉल लेटर में चलने वाला है, ठीक है। अगर आप ऑटो को बंद करके टेक्स्ट डालेंगे, कभी कई बार क्या होता है कि हम लोग जो भी बोलते हैं वो करेक्ट होता नहीं है, तो आप ऑटो के बदले जो है ऑटो को ऑफ कर देंगे फिर डालेंगे। पहले यहाँ डिस्प्ले में चेक कर लेंगे इस टेक्स्ट बॉक्स में, अगर स्पेलिंग सही हुआ तो आप सेंड करेंगे मैनुअली। तो मैं चेक कर लेता हूँ, hi how are you, hi how are you. तो यहाँ देखिए हाय how are you आया, लेकिन वो डेटा अपलोड नहीं हुआ क्योंकि मैंने ऑटो को बंद कर रखा है। तो इसको मैनुअली आपको सेंड करना होगा हाय how are you, ठीक है। तो अभी मैंने मैनुअली सेंड किया है, ठीक है। तो ये मैनुअल, जैसे अभी मैं जब डिस्प्ले ऑफ करना है तो यहाँ देखिए डिस्प्ले मेरा अभी ऑफ हो गया है जब टेक्स्ट चल रहा है। फिर से मैं इसको प्रेस करूँगा तो ये हमारा डिस्प्ले जो है ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए डिस्प्ले ऑन हो गया। ये जो है ये बटन है, एक है पाउस का, टेक्स्ट को आप रोक सकते हैं, दूसरा है प्ले का, ठीक है। Welcome all of you, thank you for watching our videos, ठीक है। बाकी का आप फंक्शन हम आपको दिखा देते हैं। बाकी का फंक्शन जो है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ब्राइटनेस का है, टेक्स्ट स्पीड का है, इफेक्ट स्पीड का है। तो ब्राइटनेस से क्या होगा, आपका ब्राइटनेस कम ज़्यादा होगा। तो अभी मैं इसका ब्राइटनेस कम कर देता हूँ, तो आपको दिख रहा होगा कि ब्राइटनेस पीछे का बैकग्राउंड का कम होने लगा है, ठीक है। टेक्स्ट स्पीड से आप टेक्स्ट के स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। तो अभी देखिए काफ़ी फास्ट हो गया है, ठीक है। तो मैं इसको फिर से स्लो कर लेता हूँ। दूसरा जो है इफेक्ट स्पीड, तो आप देख पा रहे हैं जो भी लेटर है उसके कलर चेंज हो रहे हैं। अगर इसके स्पीड को स्लो कर दिया जाए तो लेटर जो भी चेंज हो रहा है तो उसमें टाइम लग रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारा आपको इफेक्ट है। अगर नो इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, जिस कलर पे क्लिक करेंगे आपका वो कलर चलेगा, ठीक है। आपको पर्टिकुलर कोई एक कलर चूज करना है तो यहाँ पे नो इफेक्ट पे क्लिक करके सेलेक्ट करना होगा।
ब्राइटनेस ब्रेथ में क्या है कि जो भी आपका कलर है वो पहले जो है मतलब ब्राइटनेस बढ़ेगा, फिर उसके बाद जो है आपका जो है ब्राइटनेस कम होने वाला है, ठीक है। फिर से मैं सेंड टेक्स्ट सेंड करके आ, बाकी के अदर अनदर फीचर्स बताता हूँ। ब्राइटनेस ब्रेथ हो गया, देखिए अभी आ, कलर कम है, ब्राइटनेस फिर ज़्यादा हो रहा है। अब जो है हम लोग चाहते हैं टेक्स्ट कलर पे। टेक्स्ट कलर में क्या है कि चलते चलते जो है इसका कलर चेंज होने वाला है, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं कि ये पिंक से रेड होगा, रेड से ब्लू होगा, इस टाइप से आपका चलते चलते कलर चेंज हो रहा है। नेक्स्ट में हम लोग जाते हैं रेनबो में। तो ये देखिए आपका जो है आधा लेटर एक कलर में हो गया और आधा एक कलर में, तो ये रेनबो हो गए। दूसरा है colour letter one. Colour letter one में जो है हर एक टेक्स्ट जो है अपना इंडिविजुअल कलर लेकर चल रहा है और रास्ते में चलते चलते चेंज भी हो रहे हैं कलर उसके, तो जैसा कि आप देख रहे हैं। नेक्स्ट है कलर लेटर टू। तो यहाँ पे सबका अपना अपना इंडिविजुअल कलर है लेकिन कोई भी चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। और जैसा कि हमने बताया है कि इसमें पांच डिज़ाइन चलने के बाद जो है आपका टेक्स्ट चलेगा, फिर पांच डिज़ाइन चलेंगे, ऐसे करके टोटल जो है इसमें फोर्टी डिज़ाइन है और एट टाइम आपका टेक्स्ट चलने वाला है। तो टोटल हो गए फोर्टी एट टाइम, ठीक है। दोस्तों थोड़ा नॉइज़ के लिए क्षमा चाहता हूँ क्योंकि बैकग्राउंड में जो है रोड है बगल में ही हमारे, तो वहाँ से काफ़ी साउंड आता है क्योंकि thoran हम अपने रूम में लगा नहीं सकते थे इतना बड़ा, इसलिए मैं इसे थोड़ा बाहर में लगा करके फिर वीडियो शूट कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी आगे का डिज़ाइन आप देख सकते हैं। मैं एक छोटा सा टेक्स्ट इसमें सेंड कर देता हूँ अभी, ठीक है।